हे एवरीवन, ये है क्लास थ्री की मैथ्स की बुक का chapter number seven, more division seven, ठीक है। और इसमें हम करेंगे डिवीज़न के कुछ क्वेश्चंस, और ये स्टोरी सम्स है जिसमें बच्चों को सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है, तो वो क्वेश्चंस मैं यहाँ पर कराने वाली हूँ, उनको समझाने वाली हूँ। सो, सबसे पहला क्वेश्चन है, a fruit seller packs nine nine two fruits equally in eight boxes. तो एक फ्रूट सेलर ने पैक किए nine nine two fruit equally eight boxes में। So how many fruits are there in each box. So कितने फ्रूट्स हैं वहाँ पर हर एक बॉक्स में, तो हमें ये बताना है। सो, सबसे पहले हमें लैंग्वेज लिखनी है, fruit seller packs fruit nine nine two, fruit seller packs in boxes equals eight. So हमें क्या बताना है कि how many fruits are there in each box, तो वो हम कैसे बताएंगे। So fruits in each box is equals to, जब हम नाइन नाइन टू को डिवाइड करेंगे एट से तब हम बता पाएंगे। तो आप यहाँ पर भी लिख सकते हैं nine nine two divide by eight, ठीक है। Then अब मुझे सबसे पहले क्या चेक करना है कि मेरा जो डिवाइज़र है क्या वो डिविडेंड की फर्स्ट डिजिट से छोटा है या बड़ा है। अगर छोटा है मेरा डिवाइज़र डिविडेंड की फर्स्ट डिजिट से, that means वो सिंगल डिजिट पर मैं अपना टेबल चला सकती हूँ। That means eight one जा एट मैं लिख सकती हूँ, right. Now nine take away eight is one. अब मैं क्या करूँगी, अब मैं सेकंड डिजिट उतारूंगी यहाँ पर। एट के टेबल में नाइनटीन आता है या नहीं आता है। एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन होता है एंड एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। सो ट्वेंटी फोर तो नाइनटीन से ज़्यादा हो जाएगा, तो हमें नाइनटीन से छोटा नंबर लेना है बट एट के टेबल में आना चाहिए। तो एट टू जा सिक्सटीन होता है जो कि नाइनटीन से छोटा होता है। Then again हमें सब्ट्रैक्ट करना है, तो नाइन टेक अवे सिक्स होता है थ्री, वन टेक अवे वन ज़ीरो। अब मुझे इस टू को यहाँ पर उतारना है, तो ये हो गया थर्टी टू, ठीक है। एट के टेबल में थर्टी टू कब आता है? सो एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू। सो एट टाइम्स फोर क्या होता है? थर्टी टू होता है। अगेन मैं सब्ट्रैक्ट करूंगी, two time two take away two zero, three take away three zero. क्या आपने एक चीज़ नोटिस करी? मैंने हर बार सब्ट्रैक्शन किया, तो इसीलिए डिवीज़न क्या कहलाता है? रिपीटेड सब्ट्रैक्शन कहलाता है। ये बात आपको याद रखनी है। और डिवाइड करने के बाद हमारा आंसर क्या होता है? ये हमारा आंसर नहीं है, ये है हमारा रिमाइंडर। हमारा आंसर होता है ये वन टू फोर, जिसको हम कोशेंट बोलते हैं डिवीज़न में। Okay, so one two four fruits आए एक बॉक्स में, ठीक है। तो ये हुआ हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। नाउ अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है? At a dinner party two sixty four people are seated in eight equal rows. तो टू सिक्सटी फोर पीपल जो थे वो एट इक्वल रोज में बैठे थे। अब आपको ये बताना है कि ईच रो में कितने लोग थे, ठीक है ना, हर एक रो में कितने लोग थे। So people seated in dinner party equals two six four. Then number of rows कितने हैं? एट। हमें क्या बताना है? People seated in each row. So people seated in each row, हाँ, वो हम कैसे निकालेंगे? जब हम टू सिक्स फोर को डिवाइड करेंगे एट से, तो हम यहाँ पर डिवाइड कर लेते हैं two six four divide by eight. अब मुझे फिर से चेक करना पड़ेगा मेरे डिविडेंड की फर्स्ट डिजिट छोटी है या बड़ी है मेरे डिवाइज़र से। ये मेरा क्या है? डिवाइज़र, और इसको हम कहते हैं डिविडेंड। सो ये तो छोटा है, तो जब भी आपका डिविडेंड की फर्स्ट डिजिट छोटी होती है हमें टू डिजिट्स एक साथ लेनी होती है। सो एट के टेबल में देखना है ट्वेंटी सिक्स कब आता है, आता भी है या नहीं। सो एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर होता है एंड देन एट फोर जा थर्टी टू होता है। तो ट्वेंटी फोर ट्वेंटी सिक्स से छोटा है और थर्टी टू ट्वेंटी सिक्स से बड़ा है। तो जब भी हमारे पास इस तरह का नंबर होगा हमें हमेशा छोटा नंबर चूज़ करना है। सो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ठीक है। देन हमें सब्ट्रैक्ट करना है। क्यों करना है? क्योंकि डिवीज़न क्या होता है? रिपीटेड सब्ट्रैक्शन होता है। सिक्स में से फोर गया, टू बचा, टू में से टू ज़ीरो, एंड देन आप क्या करोगे, इस फोर को यहाँ पर फिर से लिख लोगे। अब आपको फिर चेक करना है एट के टेबल में ट्वेंटी फोर आता है, बिल्कुल आता है, हमने अभी अभी किया है। सो एट थ्री जा ट्वेंटी 4। अब हम फिर से सब्ट्रैक्ट करेंगे, है ना। 4 take away 4 0, 2 take away 2 0। सो ये मेरा क्या बचा, ये मेरा है remainder, this is my remainder. और मेरा आंसर क्या हुआ, ये मेरा आंसर है 33। ठीक है, ये मेरा आंसर है 33। और आंसर को डिवीजन में हम बोलते हैं कोशेंट। क्या बोलते हैं हम, कोशेंट। बच्चों ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देन हमारा आता है नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 810 flags were equally shared by 9 schools, how many flags did each school get. तो वो हम कैसे करेंगे, 810 flags were equally shared, so how many flags are there. सबसे पहले तो फ्लैग्स पता होना चाहिए। नंबर ऑफ फ्लैग्स कितने हैं, नंबर ऑफ फ्लैग्स हैं हमारे पास 810। Then shared by how many schools, तो 9 स्कूल्स। फ्लैग्स शेयर्ड बाय स्कूल्स, कितने स्कूल्स ने किया शेयर, 9 स्कूल्स ने किया। ठीक है, how many flags did each school get, तो हर एक स्कूल को कितना फ्लैग मिलेगा। So each school get equals 810 divided by 9। ठीक है, अब हम 810 को डिवाइड करके दिखाएंगे 9 से। अब मुझे फिर से चेक करना है क्या मेरी फर्स्ट डिजिट डिवाइज़र के डिजिट से छोटी है या बड़ी है। तो अभी ये यहाँ पर छोटी है, तो that means अगर मेरी डिविडेंड की डिजिट फर्स्ट डिजिट छोटी होगी तो मुझे 2 डिजिट्स एट अ टाइम लेना होगा। सो 9 के टेबल मुझे चेक करना है क्या 81 आता है। यस, 9 9 जा 81 होता है। अब मैं सब्ट्रैक्ट करूंगी तो 1 में से 1 गया 0 एंड 8 में से 8 में से 8 टेक अवे किया 0। सो 1 टेक अवे 1 0, 8 टेक अवे 8 0। अब मैं इस 0 को यहाँ पर उतारूंगी। अब यहाँ पर बच्चों बहुत समझने वाली बात है, क्या हमारा यहाँ पर आंसर कंप्लीट हो जाता है? नहीं, हमारा आंसर यहाँ पर कंप्लीट नहीं होता है। अगर हम इसको ऐसे ही लिखकर छोड़ देंगे तो ये हमारा आंसर रॉन्ग हो जाएगा। हमेशा याद रखिए, अगर आपकी लास्ट डिजिट 0 बची है तो आपको उसको पहले ऐसे नीचे उतारना है, ठीक है, नीचे ब्रिंग डाउन करना है, देन आपको फिर से टेबल पढ़ना है। कैसे? अब आप कहोगे 9 के टेबल में तो 0 आता ही नहीं है। आता है भाई, 9 0 जा 0। अब आपका आंसर कंप्लीट हुआ और ये आपका हुआ रिमाइंडर और ये हुआ आपका क्वोशेंट। तो आपका क्वोशेंट हुआ 90। आंसर को हम क्या कहते हैं डिवीज़न में? आंसर को हम कहते हैं क्वोशेंट। ये बात आपको याद रखनी है। मैं बार-बार हर क्वेश्चन में इसी चीज़ को रिपीट कर रही हूँ, तो ये मेथड आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। That's all, thank you.